तो आज हम लोग देखने वाले हैं कि पाइथन में dictionary क्या होता है। और मैं बता दूँ कि ये जो वीडियो है, वो हमारा ऑलरेडी एक प्लेलिस्ट का हिस्सा है। मतलब एक पाइथन ट्यूटोरियल का ऑलरेडी प्लेलिस्ट हमारे चैनल में बना हुआ है, आप देख सकते हो। और यहाँ पे ऑलरेडी 21 वीडियोस आ चुके हैं और इसी को हम लोग अभी कंटिन्यू कर रहे हैं। तो लास्ट वीडियो में हमने सेट के बारे में पढ़ा था, अभी हम लोग पढ़ने वाले हैं dictionary के बारे में। तो अगर अभी तक आपने ये प्लेलिस्ट विजिट नहीं किया है तो आप प्लेलिस्ट में जाकर के देखें, इसमें पाइथन प्रोग्रामिंग पूरा स्टार्टिंग से मतलब ज़ीरो लेवल से सिखाया गया है, जिसको कोई भी लैंग्वेज नहीं आता होगा वो भी आसानी से सीख सकते हैं। ओके, तो यहाँ पे ये पूरा का पूरा 21 वीडियोस है और इसी को हम लोग अभी कंटिन्यू कर रहे हैं। तो यानी कि कह सकते हैं कि इसका नेक्स्ट वीडियो ये dictionary है, मतलब ये जो है आ, सेट जो हमारा था पिछला टॉपिक था और इसके बाद का जो अभी टॉपिक है वो है हमारा dictionary. ओके, तो चलिए जानते हैं dictionary क्या होता है। तो अगर आप मेरा पिछले वीडियो देखे होंगे सेट के बारे में जो जिसमें मैंने बताया था, हम लोग अभी देख रहे हैं पाइथन में कलेक्शन, और कलेक्शन के अंदर में क्या क्या आते हैं। कलेक्शन के अंदर में ही आपने देखा कि जो आपका लिस्ट है, टुपल है, सेट है, ये सब के सब पाइथन में कलेक्शन के अंदर आते हैं, राइट। मतलब अगर आपको डाटा कलेक्ट करना है तो आप ये सब चीजें यूज कर सकते हो। और उसी में एक चीज आपका है dictionary. देखिए मैंने पहले भी बताया था ये चीज कि पाइथन में कलेक्शन के लिए आप लिस्ट यूज कर सकते हो, टुपल यूज कर सकते हो, सेट यूज कर सकते हो, dictionary यूज कर सकते हो। तो अभी तक अगर मेरा पिछला वीडियो आपने नहीं देखा है तो आप जाकर के पहले वो पिछला वीडियो देख लें, क्योंकि उसमें मैंने बताया है कि किस सिचुएशन में आप कौन सा यूज करोगे, डिफरेंस मैंने सब में बताया है, है ना। तो यहाँ पे अभी जो है हम लोग जानने वाले हैं dictionary. अब dictionary क्या होता है, तो dictionary भी एक कलेक्शन है। dictionary भी क्या है, एक कलेक्शन है जो कि अनऑर्डर्ड है। अनऑर्डर्ड कहने का मतलब इसका कोई फिक्स सीक्वेंस नहीं होगा कि किसके बाद कौन सा वैल्यू होगा, राइट। कलेक्शन तो होगा लेकिन इसमें फिक्स सीक्वेंस नहीं होगा, राइट। उसके बाद चेंजेबल है, कहने का मतलब आप वैल्यू चेंज कर सकते हो, और इसका एक इंडेक्स भी है। इंडेक्स कहने का मतलब कोई नंबर या किसी की के थ्रू हम क्या कर सकते हैं, किसी खास वैल्यू को हम एक्सेस कर सकते हैं। और ये चीज बोल दिया है साफ साफ कि नो डुप्लीकेट मेंबर्स अलाउ, ठीक है, इसमें डुप्लीकेट मेंबर अलाउ नहीं होंगे। ओके, तो ये सारा का सारा चीज था। तो ये पूरा का पूरा चीज मैंने बता दिया, सेम चीज यहाँ पे लिखा हुआ है। और नेक्स्ट लाइन में लिखा हुआ है in Python dictionaries are written with curly brackets, किसके साथ, कर्ली ब्रैकेट के साथ, and they have keys and value. अब ये समझना है कि dictionary में कीज एंड वैल्यू क्या होता है। ये ध्यान से समझिए पहले मेरी बात। dictionary को आप ना अभी तक जो नॉर्मल dictionary आपने देखा है उसी से आप रिलेट करें तो dictionary में होता क्या है, एक कोई चीज लिखा होता है, एक वर्ड होता है, और फिर इसका क्या होता है, इधर इसके रिस्पेक्टिव इसका मीनिंग होता है। तो यहाँ पे भी सेम चीज है, यहाँ पे इसको की बोला जा रहा है और ये इसका वैल्यू बोला जा रहा है। मतलब यहाँ पे एक जो चीज लिखा होता है, जैसे कि मान लीजिए कि इंग्लिश हिंदी dictionary है, राइट, तो यहाँ पे एक इंग्लिश वर्ड है और इसका हिंदी मीनिंग यहाँ पे लिखा हुआ है। तो सेम चीज यहाँ पे ऐसे समझना है कि ये जो है ये क्या है, आपका की है, और ये क्या है, ये आपका इसका वैल्यू है, इस की का वैल्यू है। ओके, तो dictionary में क्या होते हैं, कीज एंड वैल्यू होते हैं, राइट। अभी क्या बोलता है कि dictionary को कैसे बनाते हैं, तो ब्रैकेट से। चलिए मैं आपको बताता हूं कि किस तरीके से dictionary बनाया जाता है। ओके, तो अभी मैं इस चीज को समझाने के लिए मैं ले जाता हूं आपको पाईचार्म में, और यहां पे मैं समझाऊंगा जहां पे हमारा कोड एडिटर है। ओके, चलिए यहाँ पे ध्यान से समझना है कैसे dictionary बनाया जाता है। मान लीजिए हम स्टूडेंट का dictionary बना रहे हैं, किसी स्टूडेंट का dictionary बना रहे हैं, तो आपको लिखना पड़ेगा स्टूडेंट इक्वल टू और ये curly bracket open curly bracket close. ध्यान से देखिए, इसी करली ब्रैकेट का बात किया जा रहा था। अब मैंने क्या कहा कि dictionary जो होता है उसमें की और वैल्यू होते हैं, कीज और वैल्यूज होते हैं, राइट। तो अभी इस स्टूडेंट का की और वैल्यू यहाँ पे हम लोग स्टोर करेंगे। कैसे, ध्यान से देखिए। सिंटेक्स क्या कहता है, सबसे पहले आपको की लिखना है यहाँ पे और फिर ये साइन लगाना है और फिर इसके रिस्पेक्टिव इधर जो होगा वो वैल्यू होगा, राइट। तो लेफ्ट साइड में की और राइट साइड में वैल्यू। तो जैसे कि मैं स्टूडेंट का नेम रखना चाहूंगा, नेम, इसका नेम satywan kumar है, राइट, satywan kumar. चलिए इस तरीके से उसके बाद कोमा लगाना है। आप इस स्टूडेंट का मल्टीपल कीज और वैल्यूज रख सकते हो। तो जैसे मैंने नेम रखा उसी तरीके से आप चाहो तो जेंडर भी रख सकते हो, इस तरीके से जेंडर, राइट। और फिर यहाँ पे आपको लिख देना है मेल, चूंकि स्ट्रिंग है तो डबल इन्वर्टेड कॉमा के अंदर में ही लिखना है। और लेफ्ट साइड में जो भी होगा सब डबल इन्वर्टेड कॉमा में ही होगा, जितना भी कीज होंगे वो सबके सब डबल इन्वर्टेड कॉमा में होंगे, इस चीज को आपको ध्यान में रखना है, ओके। तो इस तरीके से ये हो गया। चलिए then name हो गया, जेंडर हो गया। उसके बाद आप यहाँ पे कुछ और भी रख सकते हो जो चाहो, जैसे कि मैं ईमेल अगर रखना चाहूँ तो ईमेल भी मैं ऐसा रख सकता हूँ इस तरीके से, राइट। और ईमेल मैं ऐसा रख लेता हूँ A B C at the rate Gmail dot com. बढ़िया है, ओके, बहुत बढ़िया है। हालांकि ये मेरा जीमेल नहीं है, आप परेशान मत कीजिएगा मुझे, ठीक है। आ, उसके बाद यहाँ पे आप ईमेल के बाद फ़ोन, तो देखिए जितना भी की है ना सब का सब डबल इन्वर्टेड कॉमा में, बट इसका जो वैल्यू होगा, इसका जो वैल्यू होगा वो जरूरी नहीं है कि सिर्फ स्ट्रिंग हो, नंबर भी हो सकता है, जैसे कि इस केस में अभी, राइट। आ, पता नहीं मैं किसका नंबर लिख रहा हूँ, आप ऐसा कॉल ट्राई करके ना देखेंगे और मुझे बदनाम ना करेंगे, ठीक है ना, कि मैंने यहाँ से नंबर पाया है, इसीलिए मैं थोड़ा आ, मैंने ये रैंडमली एक नंबर लिख दिया बस और कुछ नहीं। तो यहाँ पे क्या है, फ़ोन नंबर है, राइट। तो फ़ोन नंबर इतना लंबा तो होता नहीं, तो छोटा सा मैं कोई नंबर ले लेता हूँ। तो ये फ़ोन नंबर है और यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे मैंने नंबर और स्ट्रिंग दोनों चीज़ें इसके वैल्यू में रखा है। तो ये सब के सब की हैं, लेफ्ट साइड में जो भी है और राइट साइड में इधर जो भी है ये इसका वैल्यू है। और dictionary कौन सा है, dictionary का नाम है स्टूडेंट, राइट। तो dictionary का नाम और इसके अंदर में जो भी कीज एंड वैल्यू होंगे, मतलब मैं समझाता हूँ, ध्यान से देखिएगा, आपको मैं समझाने का कोशिश कर रहा हूँ। एक dictionary होगा, ये dictionary है ना, आप जो dictionary पहले पढ़े हो उसकी बात मैं कर रहा हूँ। एक ये dictionary है, अब इस dictionary का कुछ नाम होगा, राइट, और इसके अंदर में बहुत सारे वर्ड होंगे और उसके मीनिंग होंगे, मतलब बहुत सारे की होंगे और इसके वैल्यू होंगे। तो ये एक dictionary है। उसी तरीके से मैं चाहूँ तो दूसरा dictionary भी बना सकता हूँ, राइट। इस इस dictionary का नाम कुछ और होगा और यहाँ पे कुछ दूसरा dictionary होगा, तो यहाँ पे कुछ दूसरा की होगा, यहाँ पे वैल्यू कुछ अलग होगा, की होगा, वैल्यू होगा, राइट। तो यहाँ पे कितने भी dictionary हो सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। उम्मीद है आपको ये चीज़ समझ में आया होगा। तो अभी हमारा ये dictionary बन गया है। अब इसको एक्सेस कैसे करते हैं, ध्यान से देखिए। सबसे पहले अगर आप पूरा का पूरा dictionary ही प्रिंट करवाना चाहते हो तो प्रिंट लिखोगे आप और लिख दोगे इस तरीके से स्टूडेंट, राइट। स्टूडेंट नाम का जो dictionary है उसको करवा दो प्रिंट, तो ये आप कहना चाह रहे हो। और मैं सेव किया और सेव करके मैं जैसे ही रन करता हूँ आप देखोगे पूरा का पूरा dictionary आपको यहाँ पे प्रिंट होकर के मिल रहा है, नीचे मिल रहा है ना, name Satyavan Kumar, gender male, email ये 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 है ना। और अगर थोड़ा सा राइट साइड इसको स्क्रॉल करोगे तो फोन नंबर भी मिल रहा है। चलिए बहुत बढ़िया। अब मैं ये तो बता दिया पूरा का पूरा dictionary ये करवाना, ठीक है। अब क्या होता है, dictionary में इंडेक्स्ड होता है। मैंने कहा dictionary में इंडेक्स होता है, ऑर्डर की बात नहीं कर रहा हूं, इंडेक्स की बात कर रहा हूं। इंडेक्स कहने का मतलब कि इसमें स्क्वायर ब्रैकेट लगा के आप किसी खास वैल्यू को एक्सेस कर सकते हो, और कैसे करना है, की के थ्रू से, ठीक है। तो इसका की जो है वो इसका इंडेक्स होगा। तो जैसे कि मैं स्टूडेंट और ये स्क्वायर ब्रैकेट लगा करके डबल इन्वर्टेड कॉमा के अंदर में मैं इसका की लिखूंगा। अगर मैं नेम लिख रहा हूँ, राइट, तो नेम अगर मैं लिख रहा हूँ तो नेम कहाँ पे है, ये, तो इसका वैल्यू मुझे मिल जाएगा, मतलब satywan kumar यहाँ पे प्रिंट होने वाला है, ठीक है। मैं सेव किया और सेव करवा के मैं रन करवा रहा हूँ तो अभी देखोगे satywan kumar आ रहा है। उसी तरीके से अगर मैं यहाँ पे की चेंज करूँ, यहाँ पे इंडेक्स जो आप पहले याद होगा कि आपको यहाँ पे जीरो वन इस तरीके से देना पड़ता था, तो यहाँ पे अभी आपको की देना पड़ेगा और की के रिस्पेक्टिव उसका जो वैल्यू होगा वो वैल्यू आपको यहाँ पे मिलेगा। तो जैसे कि मैं अगर जेंडर लिख रहा हूँ इस तरीके से, तो आप देखोगे मैं सेव किया और सेव करके मैं रन कर रहा हूँ तो यहाँ पे आपको जेंडर मिल जाएगा, राइट, मेल। चलिए बहुत बढ़िया। तो उम्मीद है आपको ये समझ में आ रहा होगा, आप एक एक करके सारा वैल्यू इस तरीके से एक्सेस कर सकते हो। एक तरीका तो ये होता है। दूसरा तरीका, आप इस तरीके से भी वैल्यू को एक एक वैल्यू को एक्सेस कर सकते हो। कैसे, डॉट गेट ये लगाना है, राइट, और इसके अंदर में की पास कर देना है आपको। आप सिंगल इन्वर्टेड कॉमा में भी की लगा सकते हो, सिंगल इन्वर्टेड कॉमा या डबल इन्वर्टेड कॉमा दोनों सेम ही है अभी के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे आप जैसे कि मान लो कि लिख दिया ईमेल, ईमेल इस तरीके से। अब मैं सेव करता हूँ और सेव करके मैं रन करके दिखाता हूँ तो ईमेल आपको मिल जाएगा। देखिए A B C at the rate Gmail dot com. तो आप डॉट गेट से भी वैल्यू एक्सेस कर सकते हो और फिर आप चाहो तो डायरेक्टली स्क्वायर ब्रैकेट लगा करके की से भी आप वैल्यू क्या कर सकते हो, एक्सेस कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ओके, चलिए बहुत बढ़िया। ये चीज़ समझ में आ गई होगी कैसे हम वैल्यू को एक्सेस करते हैं। ओके, अब क्या है, आपको समझ में तो आ गया ये चीज़ कि इंडेक्स होता है इसमें। इंडेक्स कौन सा होता है, इसका की ही इसका इंडेक्स होता है, राइट। अब मैं बताता हूँ कि आप इसका वैल्यू चेंज भी कर सकते हो। हाँ, मैंने कहा वैल्यू चेंज भी कर सकते हो। कैसे, देखिए इस तरीके से स्टूडेंट और इसके अंदर में मैं ये लिख दे रहा हूँ नेम। तो इसको ये किसको पॉइंट कर रहा है, इसका मतलब ये हुआ कि ये पॉइंट कर रहा है इस satywan kumar को, राइट। बट अभी मैं इसमें चेंज करवाना चाह रहा हूँ और मैं यहाँ पे लिख दूंगा अगर जैसे कि राजू, ओके, राजू कुमार, इस तरीके से मैं लिख दिया। अब मैं अगर प्रिंट करवाऊंगा, अब मैं अगर प्रिंट करवाऊंगा किसको, स्टूडेंट को, राइट, तो क्या मिलेगा, ध्यान से देखिए। यहाँ पे स्टूडेंट का जो नेम है आपने चेंज कर दिया, क्या करवा दिया, राजू कुमार। तो वैल्यू यहाँ पे चेंज हो सकता है। अभी मैं सेव करके रन करवा के दिखा रहा हूँ। कोई भी जिसका भी वैल्यू आप चाहोगे, देखो अभी नेम क्या मिल रहा है, राजू कुमार, राइट, बाकी के सारे के सारे वैल्यू सेम मिल रहे हैं। तो आप चाहो तो किसी भी वैल्यू को यहाँ पे आप इसको चेंज करवा सकते हो। कैसे? तो की के थ्रू से, ठीक है। की ही आपका इंडेक्स है, ये चीज़ आपको समझना है। और इस तरीके से आपने क्या किया, वैल्यू चेंज करवा दिया। तो उम्मीद है ये चीज़ समझ में आ गया होगा। अब आगे बढ़ते हैं। तो चेंजेबल आपको समझ में आ गया होगा कि क्या होता है, dictionary को आप चेंज कर सकते हो। dictionary का जो की वैल्यू है, की का जो वैल्यू है उसको आप चेंज करवा सकते हो की के थ्रू, राइट। तो ये चीज़ आपको समझ में आ गया। अब हम लोग आगे चीज़ बढ़ते हैं और यहाँ पे देखते हैं कि इसमें आप कुछ की और वैल्यू ऐड कर सकते हो क्या। हाँ बिल्कुल। जैसे कि मैं अगर इसी तरीके से, जैसे मैंने अभी लिखा था, ध्यान से सुनिए, अगर मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ नेम, समझना है बात को, है ना। अगर मैं लिख रहा हूँ नेम इज इक्वल टू इस तरीके से, और मैं यहाँ पे लिख दिया अगर अमन, तो क्या होगा, ये नेम की जो था ना स्टूडेंट dictionary में नेम की तो था, उसमें अमन चला जाएगा। पहले जो भी था उसमें क्या चला जाएगा, अमन। बट अगर ये की ही ना मिले, मतलब हम लोग नया की कुछ दे दें, जैसे कि मैं यहाँ पे कुछ नया की दे देता हूँ एड्रेस, राइट, इस तरीके से, और यहाँ पे मैं अभी चेंज कर देता हूँ और मैं यहाँ पे लिख देता हूँ रांची, राइट, रांची झारखंड, इस तरीके से। बढ़िया है, ओके। तो क्या होगा इस केस में, अगर ये की इसको नहीं मिलेगा यहाँ पे dictionary में, तो ये इसको ऐड कर देगा, मतलब एक नया की नए वैल्यू के साथ अभी आपको ऐड होकर के मिलेगा, राइट। अभी मैं प्रिंट करवा के दिखाता हूँ। तो मैंने प्रिंट करवाया किसको, स्टूडेंट को। तो अभी आप देखोगे मैं सेव कर रहा हूँ और सेव करवा के मैं रन करवा रहा हूँ। तो अभी आप देखोगे मैं इसको राइट साइड स्क्रॉल करता हूँ क्योंकि ये काफ़ी लंबा हो चुका है। तो यहाँ पे देखो एड्रेस एक की इसमें ऐड हो गया। तो dictionary में आप इस तरीके से नया की और वैल्यू भी ऐड करवा सकते हो। तो उम्मीद है ये चीज़ आपको समझ में आया होगा। ओके, कोई प्रॉब्लम नहीं है। चलिए बहुत बढ़िया। अब यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आप किसी की के थ्रू किसी वैल्यू को डिलीट कर सकते हो, राइट। तो वो चीज़ करने के लिए आपको क्या लिखना है, student dot student dot pop ये यूज़ करना है, ओके। और पॉप के अंदर में वो की डाल देना है जिसका वैल्यू आप डिलीट करना चाहते हो, मतलब पूरा का पूरा की और वैल्यू ही डिलीट करना चाहते हो। तो आपको यहाँ पे जैसे आप चाह रहे हो कि नेम, ये जो की है नेम और इसका वैल्यू ये डिलीट हो जाए, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे नेम लिख देना है इस तरीके से, राइट। और मैं फिर से बोल रहा हूँ कि आप चाहो तो इसको सिंगल इन्वर्टेड कॉमा या डबल इन्वर्टेड कॉमा दोनों में लिख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। अब मैं सेव करता हूँ और सेव करके मैं रन करूंगा। उससे पहले मैं प्रिंट करवा के तो दिखाना चाहूँगा ना कि वो डिलीट हुआ या नहीं। तो स्टूडेंट मैं लिख दिया यहाँ पे नीचे। अब मैं सेव करता हूँ और सेव करके मैं रन करता हूँ। तो अभी आप देखोगे सबसे पहले ये एक स्टूडेंट dictionary बना होगा और बना होगा उसके में क्या हुआ होगा, अब पॉप हुआ होगा, मतलब वहां से निकल गया होगा, डिलीट हुआ होगा क्या, नेम। तो देखिए यहाँ पे नेम और उसका वैल्यू आपको मिल रहा है क्या, नहीं मिल रहा है। ध्यान से देखिए यहाँ पे जेंडर मिल रहा है मेल, मतलब यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, ये चीज़ नहीं है, ये पहला वाला जो की वैल्यू था वो डिलीट हो गया। क्यों? क्योंकि आपने पॉप कर दिया ना इसको, इसीलिए। तो इस तरीके से आप पॉप मेथड यूज करके किसी भी की और वैल्यू को आप क्या कर सकते हो, किसी भी dictionary से डिलीट करवा सकते हो। बशर्ते आपको क्या लिखना है, dictionary का नाम और डॉट पॉप यूज करना है और उस dictionary के अंदर जो की होगा उसको आप यहाँ पे इस तरीके से लिख देंगे। चलिए बहुत बढ़िया, ये चीज समझ में आ गया होगा।
अब मान लीजिए कि आपको dictionary में से लास्ट आइटम लास्ट आइटम को अगर आपको रिमूव करना है तो फिर आप क्या लिखेंगे? तो आपको लिखना है student dot pop item, right, इस तरीके से। और आप क्या करवा लें, प्रिंट स्टूडेंट, ओके। अब मैं सेव करता हूं और सेव करवा के मैं रन करता हूं, तो ये रन हुआ। ध्यान से देखिए, अभी अगर आप राइट साइड जाओगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि ईमेल के बाद जो फ़ोन था वो आपको नहीं मिल रहा है। मिल रहा है क्या? नहीं। तो ये क्या हुआ, लास्ट वाला जो आइटम था वो आपका यहाँ पे अभी रिमूव हो गया है, ओके। तो इस तरीके से आप अभी क्या क्या सीखें, dictionary होता क्या है, dictionary बनाते कैसे हैं, dictionary का वैल्यू कैसे एक्सेस किया जाता है, राइट, dictionary का वैल्यू चेंज कैसे किया जाता है। फिर आपने ये भी सीखा कि dictionary का एक वैल्यू हम ऐड कैसे कर सकते हैं, है ना, मतलब dictionary का जितना वैल्यू आप चाहो ऐड कर सकते हो। उसके बाद हमने ये भी देखा कि उसी dictionary का किसी वैल्यू को हम डिलीट कैसे करेंगे, मतलब पूरा का पूरा की और वैल्यू कैसे डिलीट करेंगे। फिर हमने ये भी देखा कि हम किसी भी dictionary का एक लास्ट वैल्यू और की जो है उसको कैसे डिलीट करेंगे, तो पॉप आइटम से हम उसको डिलीट कर सकते हैं, ओके। एक और चीज़ मैं बता देना चाहूँगा, अगर आप स्टूडेंट डॉट वैल्यू ये अगर आप प्रिंट करवाना चाह रहे हो, देखिए ये प्रिंट अगर करवाना चाह रहे हो, ठीक है, मैं इसको हटा देता हूँ। तो अगर आप स्टूडेंट डॉट वैल्यूज ये अगर आप प्रिंट करवाओगे इस तरीके से, प्रिंट के अंदर में अगर आप ये लिखोगे तो क्या मिलेगा, आप ध्यान से देखिएगा, ठीक है। मैं इसको रन करता हूँ तो यहाँ पे आपको ध्यान से देखिए Satyawan Kumar mail A B C at the rate Gmail dot com और ये पूरा, मतलब की नहीं मिल रहा है, इसके सारे वैल्यू आपको मिल रहे हैं। तो स्टूडेंट डॉट वैल्यू से आप इस तरीके से सारे वैल्यू को एक साथ प्रिंट करवा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं होगा। उसी तरीके से अगर आप स्टूडेंट डॉट इस तरीके से डॉट लगाओगे तो यहाँ पे बहुत सारे मेथड आपको दिखेंगे। मैं चाहता हूँ कि आप एक एक का सारे को खुद से मतलब ट्राई करें कि कौन सा चीज़ क्या है। और चूंकि मैंने ये कॉपी वगैरह पहले से बता करके रखा है तो आपको मालूम होना चाहिए कि कॉपी का क्या यूज़ होता है। अगर आपको समझ में नहीं आता तो मेरा पिछला वीडियो जरूर देखें, उसमें मैंने हर एक चीज़ को अच्छे से बताया कि कॉपी क्या होता है, क्यों हम लोग इसको यूज़ करते हैं, है ना। कॉपी अगर यूज़ नहीं करेंगे तो क्या प्रॉब्लम होगा, वो सारा चीज़ हमने आ, मतलब बताया हुआ है ऑलरेडी। तो आप मेरा पिछला वीडियो जरूर देखें, है ना, क्लियर है, ओके। अगर आप क्लियर कर देते हो तो क्या होता है, ठीक है। अब मैं शेप करता हूँ, ध्यान से देखिए, पहले मैं यहाँ पे प्रिंट नहीं करवाऊंगा, मैं पहले क्या करवाऊंगा, स्टूडेंट डॉट क्लियर ये करवा लेता हूँ, ओके। देन मैं प्रिंट करवाऊंगा स्टूडेंट को, तो होगा क्या, जब वो चलेगा ना तो आपका dictionary जो है वो क्लियर हो जाएगा। मैं शेप करता हूँ, शेप करके मैं रन करके दिखाता हूँ। ये आपको एक ब्लैंक dictionary मिल रहा है, क्यों? क्योंकि ये जो मेथड है इसके चलने से क्या हुआ, ये जो dictionary था वो पूरा का पूरा क्लियर हो गया, राइट। तो मैं यही चीज़ बोलना चाह रहा था कि और भी कुछ मेथड है तो उसको आप खुद से एक बार ट्राई करें, और कोई चीज़ समझ में नहीं आता है तो वीडियो में कमेंट करके बताएं। फिलहाल ये वीडियो अगर आपको समझ में आया और अच्छा लगा तो वीडियो में कमेंट करके ज़रूर बताना है। दूसरी बात कि मैं आपके लिए अगर इतना कुछ कर रहा हूँ तो आप भी मेरे लिए एक हेल्प छोटा सा करें कि आप सब लोग कमेंट करके बताते हो कि सर आपका कंटेंट बहुत अच्छा है और मिलियंस ऑफ सब्सक्राइबर आप डिजर्व करते हो, इस तरीके से आप कमेंट करते हो तो मुझे भी अच्छा लगता है। बट मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं मेरे कंटेंट जो हैं वो लोगों तक पहुंच नहीं पा रहे हैं। तो आपको बस मेरा हेल्प इतना करना है कि जो भी लोग इंटरेस्टेड हैं आप उनको सजेस्ट करें। वीडियो आप शेयर कर सकते हो, प्लेलिस्ट शेयर कर सकते हो अपने फेसबुक पेज से शेयर, फेसबुक पेज के माध्यम से, या जो भी है आप लोगों तक इसको कंटेंट को, जो मेरे कंटेंट है, क्योंकि इस चैनल में आर्डिनो प्रोग्रामिंग, पाइथन, ये बहुत सारे के web development, H T M L, C S S, ये सब सारी चीज़ें सिखाई जा रही है। तो बहुत ही प्योर टेक्निकल चैनल है और इसमें तरह तरह के कोडिंग सिखाए जाते हैं। तो मैं आपसे यही रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप मेरे चैनल के कंटेंट को लोगों तक पहुँचाएँ, लोगों तक मेरे चैनल का नाम बताएं, क्या सिखाया जा रहा है ये चीज़ बताएं, तो जा कर के ज़्यादा से ज़्यादा लोग हमारे चैनल से जुड़ेंगे और मुझे भी थोड़ा सा मोटिवेटर मोटिवेशन मिलेगा और कह सकते हैं कि मैं थोड़ा सा और ज़्यादा एनर्जी लगाऊंगा। वैसे तो मैं कभी भी पीछे नहीं हटता हूँ और हमेशा आपके लिए कुछ ना कुछ लेकर के आते रहता हूँ। तो बस आपको मेरे लिए एक छोटा सा हेल्प करना है। Okay, thank you, bye bye.